गुर्दों की बीमारियाँ या किडनी डिजीज़ जो हैं यंग लोगों में क्यों इसके इंसिडेंसेस राइज होते जा रहे हैं? पहले मैं आपको बता दूंगा, जो आप फोटोग्राफ देख रहे हैं दो किडनीज़ हैं। आप राइट किडनी जो है थोड़ा लोअर होती है और लेफ़्ट किडनी हायर अप होती है। जैसा कि गुर्दों का जो बेसिक यूनिट होता है इसको हम नेफ्रॉन बोलते हैं। एक फंक्शनल एक फ़िल्टर जैसा होता है जिसको हमें ग्लोमेरुलस बोला जाता है और उसके साथ ट्यूब्यूल्स होते हैं। जो नेफ्रॉन है उसका काम है इस तरीके से दो स्टेप प्रोसेस होता है। एक तो ग्लोमेरुलस जो है वो फ़िल्टर करता है ब्लड को, और ट्यूब्यूल्स में क्या होता है, जो सब्सटेंसेस बॉडी में रिक्वायर होती हैं वो वापस चली जाती हैं और जो वेस्ट वगैरह होता है यूरिन के थ्रू पास हो जाता है। जो बेसिक किडनी का फंक्शनल यूनिट है उसको हम नेफ्रॉन बोलते हैं। हर किडनी में वन मिलियन नेफ्रॉन होते हैं। तो एक नेफ्रॉन का जो है एक स्मॉल फिल्टर जैसा आप मान लीजिए जिसको ग्लोमेरुलस बोलते हैं, और उसके साथ जो अटैच्ड ट्यूब्यूल्स होते हैं। तकरीबन 40 साल की उम्र के बाद क्या होता है, नेफ्रॉन्स को हर साल एक परसेंट नेफ्रॉन का लॉस हो जाता है। सो किडनी फंक्शनल्स जो हैं ओवरऑल एज के साथ डिक्लाइन हो सकते हैं। तो मैं जो ये बताना चाहता था कि हाँ, किडनीज का इंसिडेंस जो है बीमारियों का क्यों होता है, क्योंकि कुछ अपनी लापरवाही, एग्जैक्टली कुछ लोग डिहाइड्रेशन यानी कि पानी की मिकदार कम लेना प्रोलॉन्ग टाइम के लिए, या डाइट्स में भी पोर डाइट होती है, बैलेंस डाइट नहीं होती है, नमक का ज़्यादा इस्तेमाल करना, सॉल्ट जो है कितना लेना चाहिए वो मैंने कई दफ़ा वीडियोस में बताने की कोशिश की है। तो एग्जैक्टली कुछ ऐसी चीज़ें हैं यानी कि डायबिटीज़ जो है जिसमें कुछ ऑस्मोटिक सिम्टम्स भी होते हैं, बार बार यूरिनेशन होना, ज़बान का खुश्क होना यानी कि पेशाब बार बार आना, थकावट हो जाना, कुछ वो इंसिडेंट्स जो हैं उसके जो साइंस एंड सिम्टम्स हैं डायबिटीज़ के। उसके अलावा जो high blood pressure, even single time पे जब ब्लड प्रेशर राइज हो जाता है तो उससे भी किडनीज़ के नेफ्रॉन्स पे इफेक्ट हो सकता है, किडनीज़ को डैमेज हो सकता है, from acute kidney injury to chronic kidney disease यानी कि गुर्दे फेल तक हो सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं, खासकर over use of pain killers जो हैं, ओवर द काउंटर जो है, कहीं उठा के दवाई खा ली तो जब तक इंडिकेटेड ना हो तब तक पेन किलर्स नहीं खानी चाहिए। हाँ, इक्का दुक्का पेन किलर जो है वो खा लेनी चाहिए अगर ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन लगातार पेन किलर्स को नहीं खाना है।
ये हर एक शख्स को आज के दौर में मालूम होना चाहिए। सभी लोग इंटरनेट को सही तरीके से, सही दिशा में यूज़ कर रहे हैं, तो एग्जैक्टली पेन किलर्स का जस्टिफाइड यूज़ करना है। वो दवाइयाँ यूज़ करनी है जिसमें किडनीज़ के थ्रू उनका मेटाबॉलिज्म ना हो। हाँ, लीवर के थ्रू मेटाबॉलिज्म अगर होगा, लेकिन ऑलरेडी अगर जॉन्डिस वगैरह है, लीवर पे दबाव है, तो वो दवाइयाँ नहीं खानी है जो लीवर पे दबाव करेंगी, वो दवाइयाँ वाइस वर्सा करके खानी है। ये चीज़ें किडनीज़ के ऊपर एक स्ट्रेन, एक दबाव डालती जा रही है, जिसकी वजह से Kidney Disease की डेवलपमेंट के चांसेस बढ़ते जाते हैं। अर्ली साइंस जो है Kidney Disease के तकरीबन क्या-क्या हो सकते हैं। एग्जैक्टली पेरी ऑर्बिटल एडिमा या पफी आइज, एक तो वो चीज़ें देखी जाती हैं। चेंजेस इन यूरिनेशन, पेशाब का बार बार आना या बिल्कुल कम आना, या आप जब भी, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको नोट करके रखना है, जब भी आप यूरिन पास करते हैं तो आपको ये देखना कि आपके यूरिन में ज़्यादा बबल्स तो नहीं आ रहे हैं या उनमें फोम तो नहीं बन रही है, एक किस्म का झाग बन रही है, तो that means kidneys का कुछ डैमेज हुआ है। तो ज़्यादा झाग नहीं होनी चाहिए। फोमी यूरिन के ऊपर मैं ज़्यादा फोकस करूँगा, ज़्यादा बोलूँगा, यानी कि जब पेशाब कर रहे हैं, यूरिन पास कर रहे हैं, तो देखना ज़्यादा बबल्स तो नहीं बन रहे या आपके यूरिन में कोई फोम जैसे तो नहीं बन रहे। वो ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस एक कंडीशन होती है, जैसे मैंने बताया कि किडनीज के जो फिल्टर्स होते हैं उनमें डैमेज हो चुका होता है। इसके अलावा पाँव में जो शिन बोन होती है उसके ऊपर अगर स्वेलिंग हुई होगी, या आपके फेस पर यानी चेहरे पर जो मैंने बताया कि आँखों के इर्द गिर्द ख़ासकर लोअर आईलिड्स में अगर स्वेलिंग हो जाती है तो वो देख लेना है कि क्या वजह हो सकती है। चूँकि जो गुर्दे हैं वो फ़िल्टर करते हैं, एक फ्लूइड को बैलेंस रखते हैं, लेकिन जब आपके फ़िल्टर्स पे दबाव पड़ रहा होता है तो तकरीबन आपका वाटर रिटेन हो सकता है। ऐसे ही कुछ और सिम्टम्स हैं जैसे भूख न लगना, उल्टी आना या नौशिया जिसको बोलते हैं, कम खाना, तो अपसेट स्टमक तकरीबन भी कोरिलेट किया जाता है Kidney Disease के साथ हो सकता है। इसके अलावा शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, यानी कि आप जब आप बात कर रहे हैं तो आपको लगता है कि एक आवाज़ में कुछ फ़र्क पड़ चुका है, एक कमज़ोरी जैसी आ गई है, आपका एनीमिया डेवलप हो रहा है, खून की कमी हो रही है। इस तरीके से स्किन के ऊपर जो है तकरीबन रैशेस हो जाना, खुजली आना, कमर में दर्द, फ्लैंक पेन्स वगैरह, और फ्रीक्वेंट यूटीआईज यानी बार बार यूरिन का ख़राब होना, ये most importantly dark foamy urine और कभी यूरिन में ब्लड आ जाना, तो इसको एवेलुएट करने की ज़रूरत है। चूँकि मेडिकल साइंसेज या एक ये प्रोफेशन जो है इसमें डीप नॉलेज होती है, एक ही चीज़ को पकड़ के उसको एवेलुएट किया जाता है, लेकिन मैं आपको एक कुछ लेमैन की तरह कुछ चीज़ें बताने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आसानी से अंडरस्टैंडिंग चीज़ें हो जाएं। ख़ासकर आपको किडनीज़ को बचाने के लिए क्या करना है, स्टे हाइड्रेटेड, यानी कि आपको मैं एक ट्रिक बताऊंगा, एक घंटे में एक गिलास पानी पी लेना चाहिए। एक घंटे में चार गिलास से ज़्यादा पानी नहीं पीना चाहिए, यानी कि एक घंटे में एक लीटर से ज़्यादा पानी नहीं पीना चाहिए। वो किडनीज़ को ऊपर वर्कलोड ज़्यादा डालेगा। और कम से कम एक दिन में चार गिलास से कम पानी भी नहीं पीना है। एक गिलास में आप ढाई सौ एम एल आप मान लीजिए, यानी कि एक घंटे में एक लीटर से ज़्यादा पानी पियोगे तो वाटर इंटॉक्सिकेशन वगैरह हो जाएगी। अपने नमक जो लेते हैं चाय में, खासकर हम लोग अक्सर नून चाय पीते हैं, नमकीन चाय पीते हैं। उसके अलावा सब्जियों में कुछ फ्रूट्स हैं, खासकर सब्जियों में क्या होता है, ऑटोमेटिकली नेचुरल साल्ट भी होता है, ऊपर से हम एडेड साल्ट्स भी अगर डाल देते हैं तो आपका साल्ट इंटेक जब ज़्यादा होगा तो हाइपरटेंशन और उसके कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं। आपको जो स्नैक्स लेते हैं साल्टी होते हैं ज़्यादातर, प्रोसेस्ड फूड्स जो होते हैं मार्केट से आप फटाफट लाते हैं, रेडीमेड फूड्स लाते हैं, वो प्रोसेस्ड फूड्स होते हैं, उसमें नमकियात ज़्यादा होते हैं। Eat a kidney friendly diet, यानी कि उसमें ज़्यादा फ्रूट्स होते हैं, वेजिटेबल्स होते हैं, हाई फैट वगैरह तकरीबन कहीं वो देखा जाए लेनी है या नहीं लेनी है। कभी आप कीटो डाइट ले रहे हैं तो वो अलग बात है। हाई शुगर फूड्स और जंक फूड्स के ऊपर मैंने जो बताया, जो शुगर है पानी को रिटेन करती है, जैसे नमक करता है, तो किडनी पे लोड ज़्यादा पड़ सकता है। Regular use of pain killers जो हैं उनको अवॉइड करने की कोशिश करनी चाहिए। जब ज़्यादा इंडिकेटेड होंगे तभी इक्का दुक्का अगर आपको खा लेना है तो कंटिन्यूटी नहीं रखनी है। अक्सर बेशतर कई दफ़ा डॉक्टर साहिबान प्रिस्क्रिप्शन पे लिख लेते हैं, मान लो कभी पर्टिकुलर कोई पेन किलर है, उसमें वो लिखने में आता है बी I D सुबह शाम या टी I D दिन में तीन दफ़ा, लेकिन इसका मकसद नहीं है कि आपका अगर पेन ख़त्म हो गया तो आप उसको कंटिन्यू रखोगे। नो, वन और टू टेबलेट्स जो है अगर खा लिए, लेकिन जब पेन किलर खाएंगे उस दौरान आपको हाइड्रेशन का स्टेटस ज़्यादा अच्छा रखना है, वरना आपके साल्ट्स ओवर रिटेन होंगे, किडनी में नेफ्रोटॉक्सिसिटी हो जाती है, नेफ्रॉन्स के ऊपर दबाव पड़ता है। कहीं जब आपको किडनी स्टोन्स डिटेक्ट हो जाएं, कहीं एक्सरे से या के यू बी उसको बोलते हैं, या आजकल एक routine ultrasound is a routine test now, जैसे यूरिन एग्जामिनेशन एक रूटीन टेस्ट है, उसमें आपको लगता है क्रिस्टल्स कौन से हैं, ऑक्सलेट्स हैं, यूरिक एसिड्स हैं या क्यों कौन से टाइप के हैं, तो उस दौरान अगर आपको अल्ट्रासाउंड में किडनीज में अगर स्टोन्स मिल जाते हैं, डॉक्टर्स के थ्रू आपको पता चल जाता है, तो आपको उन स्टोन्स का ट्रीटमेंट करवाना है, केयर करना है। तकरीबन आठ एम एम के जो स्टोन्स होते हैं वो पास हो सकते हैं, वो आपका हाइड्रेशन स्टेटस अगर अच्छा होगा वो पास हो सकते हैं।
लेकिन उससे कहीं ज़्यादा स्टोन जब होते हैं तो उनमें कुछ ना कुछ कॉम्प्लिकेशंस डेवलप हो जाती हैं। वो यूरिटर में बैक प्रेशर करते हैं, हाइड्रोनेफ्रोसिस, किडनीज को एक गुब्बारे की तरह बना देते हैं, डिफंक्ट कर सकते हैं। तो जब भी कहीं स्टोन्स वगैरह होंगे, आपको पहले नंबर पे हाइड्रेशन का स्टेटस ज़्यादा अच्छा करने की ज़रूरत है। तो अदरवाइज़ बैक प्रेशर करके आपके किडनीज में डैमेज जो होगा वो इरिवर्सिबल भी हो सकता है, कॉर्टिको मेडुलर डिफरेंशिएशन में इफेक्ट पड़ सकता है। किडनीज को डैमेज करने वाले ये जो चीज़ें हैं इनको ट्रीट करना है। और वो खुराक जो जिसमें यूरिनेशन ज़्यादा बने, यानी कि आपको वो खुराक लेनी है, वो फ्रूट्स लेने हैं जिसमें वाटर कंटेंट ज़्यादा होगा। कई दफ़ा मैं बोलना चाहता हूँ आपको, can you eat water? आप बोलते हैं no we can not eat water, but I say we can eat water by water containing foods. यानी कि जैसे आप मूली देखिए उसमें कितना पानी होता है, तो अगर आप मूली खाएंगे, समझो आप पानी खा रहे हैं, तो उससे आपके किडनीज़ में स्टोन्स नहीं बनेंगे। इस तरीके से हाइड्रेशन का जो स्टेटस है, आप जब भी यूरिन पास करोगे आपने यूरिन का कलर देखना चाहिए, क्या रेड है, that means haemorrhage है, अंदर ब्लीडिंग हो रही है, कहीं स्टोन स्लिप हुआ है, कहीं नीचे जा रहा है स्टोन, कहीं यूरिटर में स्टोन है, कहीं ब्लेडर में स्टोन है, कहीं यूरिथ्रा में स्टोन है। तो उस सूरत में आपको कलर ऑफ यूरिन देखना है। हाई कलर्ड है यानी कि आपने पानी कम पिया है। तो ये मेरी जो टिप्स हैं बताने की मैं जो कोशिश कर रहा हूँ, अगर इनको आप सीरियसली और पॉजिटिवली लेंगे डेफिनेटली आपको ये हेल्प करती रहेंगी। कुछ और चीज़ें मैं बताऊंगा शॉर्ट में। ये एक्सरसाइज रेगुलरली करना चाहिए। जितना आप एक्टिव रहेंगे इतना आपका ब्लड प्रेशर और ब्लड शुगर्स मेंटेन हो जाएंगी। एक की प्रोटेक्शन टू your kidneys बन सकती है एक्सरसाइज, वॉक वगैरह। दिन में दस हज़ार कदम चलना यानी फुट स्टेप्स चलना, स्लीप प्रॉपरली करना, तीस से चालीस मिनट का वॉक करना और कहीं ना कहीं ब्लड प्रेशर को मॉनिटर कर लेना। हाइपरटेंशन अगर डिटेक्ट हो गया उसको एवेलुएट करना है। खाली हाइपरटेंशन ब्लड प्रेशर से एवेलुएट नहीं होती है। सिंपल हाइपरटेंशन के लिए आपको चेस्ट एक्सरे करना पड़ जाता है। वहाँ पे ये देखा जाता है कार्डियोमेगाली तो नहीं है, हार्ट के इर्द गिर्द पानी तो नहीं जमा हुआ है। उसको ऐसे चीज़ें बताते हैं, यानी कि हार्ट का साइज़ तो नहीं बड़ा हो चुका है, कहीं एआर्टा के अंदर कैल्सिफिकेशन तो नहीं हुई है। एवं ईसीजी देखा जाता है, उसमें देखा जाता है हाइपरटेंशन के सिम्टम्स तो नहीं है। किडनी फंक्शन टेस्ट जो है केएफटी जिसको बोलते हैं, तो ये छोटी छोटी बेसिक जो चीज़ें हैं, एवं सिंपल यूरिन एग्जामिनेशन से बहुत सारी चीज़ों का मालूम हो सकता है। एग्जैक्टली यूरिन एग्जामिनेशन से आपको पस सेल से अलावा, आरबीसी के अलावा आपको ये देखा जाता है कहीं इंसिडेंटली आपको यूरिन में प्रोटीन्स तो लॉस नहीं हो रहे हैं, यूरिन में शुगर्स तो नहीं है। तो ये कुछ ट्रिक्स हैं, टिप्स हैं जो मैंने बताने की कोशिश की। होप ये सब के लिए पॉजिटिव और हेल्पफुल साबित होंगी।
विद सिमिलर वीडियो मैं आपसे दोबारा डिस्कस करूँगा। Till next, all the best, खुदा हाफिज़।